जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे Rajasthan gk से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सारे क्वेश्चन अच्छे हैं, अटेम्प्ट कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा कि top 51 क्वेश्चन में से आपके कितने सही होते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, हाड़ौती पठार की मिट्टी है, तो किस प्रकार की मिट्टी हाड़ौती के पठार में पाई जाती है? तो प्यारे दोस्तों, हाड़ौती का जो पठार है वो हाड़ौती का पठार माना जाता है किससे निर्मित? तो वो माना जाता है लावे से निर्मित। इस कारण से मध्यम काली मिट्टी हाड़ौती के पठारी क्षेत्र में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? अब सभी को अच्छे तरीके से पता है कि ये जो स्थित है केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान जो स्थित है वो अविका नगर टोंक में स्थित है। तो अविका नगर टोंक आपका सही उत्तर होने वाला है, ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एवं शहीद सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे? तो हम सभी को पता है कि जैसलमेर के निवासी थे और इनकी एक पुस्तक भी है, वो कौन सी है? जैसलमेर में गुंडाराज। तो जैसलमेर में गुंडाराज जो है वो इन्हीं से संबंधित पुस्तक है और इन्हीं के द्वारा लिखी गई है। यही वो व्यक्ति थे जिनको कि यातनाएं देकर मार दिया गया था। अगला प्रश्न है, कितने रजवाड़ों एवं राज्यों के एकीकरण से राजस्थान राज्य बना था? प्यारे दोस्तों, रियासतों की संख्या उन्नीस थी, उसमें ठिकानों की संख्या कितनी थी? तीन, और एक चीफ कमिश्नरी या हम बोल सकते हैं केंद्र शासित था। तो टोटल मिला के इस प्रकार से हम बोल सकते हैं उन्नीस रियासत, तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित मिलाकर राजस्थान का एकीकरण कंप्लीट किया गया था। एक केंद्र शासित प्रदेश को राजस्थान के सातवें चरण में मिलाया गया था। प्यारे दोस्तों, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है वो सही है? ये प्रश्न आपसे पूछा है। आपसे बनास बाणगंगा दिया हुआ है, उसके बाद कोठारी लूणी दिया हुआ है, सुकड़ी चंबल दिया हुआ है, जाखम माही बिल्कुल सही है क्योंकि माही नदी पर ही बांध बना हुआ, माही और जाखम जो है, क्योंकि जाखम नदी जो है वो सहायक मानी जाती है किसकी? माही की। तो इस प्रकार से आपका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? बाकी सुकड़ी जो है वो लूणी की है, कोठारी बनास की है, बाणगंगा आगे तक चली जाती है, रुंडित सरिता के नाम से जानी जाती है। प्यारे दोस्तों, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, अरावली श्रेणी की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी? आपको पता है, मैंने ट्रिक भी बताई थी, कुंभलगढ़ की बताई थी, नाग पहाड़ सात नौ पाँच सर्पिलाकार पहाड़ियां पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। शेर पंद्रह सौ सत्तानवे प्यारे दोस्तों बताया था, अचल अचलगढ़ तेरह सौ अस्सी बताई थी, कुंभलगढ़ बारह चौबीस आपको पता है। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर जो होगा वो पंद्रह सौ सत्तानवे इस प्रश्न का सही उत्तर होने वाला है। अगला प्रश्न है, एकीकरण के समय किस मारवाड़ नरेश ने पाकिस्तान में मिलने का प्रयास किया था? वो प्रयास कौन सा वाला था, ये किसके द्वारा किया गया था? आप सभी को पता है हनुमंत सिंह जी थे जिनके द्वारा कि पाकिस्तान में मिलने का प्रयास प्यारे दोस्तों किया गया था। जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना किसने की थी? वो व्यक्ति वही है जिन्होंने विजय सिंह पथिक को राजस्थान का शेर कहा था। अर्जुन लाल सेठी, ध्यान रखिएगा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और विजय सिंह जी पथिक को इन्होंने राजस्थान का शेर की संज्ञा दी थी।
अत्यधिक दूर होने के कारण कौन सी राजपूत मराठा आतंक से बचे रहे? ध्यान रखिएगा, राजस्थान के मैप में ये दोनों उत्तर पश्चिम वाले रीजन में आते हैं, इस कारण से इतने इंटरनल पार्ट में मराठों के लिए जाना पॉसिबल नहीं था। तो आपका सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे होने वाला है। अगला है, महाराणा प्रताप की जन्मस्थली कौन सी थी? हम सभी को पता है कुंभलगढ़ का दुर्ग, जिसके अंदर बादल कटारगढ़, उसके अंदर बादल महल और उसी में जूनी कचहरी में जन्म होता है वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप का 1540 में। ध्यान रखिएगा। राजस्थान के किस वंश ने जयपुर रियासत पर शासन किया है, ये प्रश्न पूछा है। तो जयपुर के जो माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? कछवाहा कुश के वंशज माने जाते हैं। भगवान राम के वंशज के रूप में इनको जाना जाता है। ढूंढाड़ के कछवाहा राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? कौन भूल सकता है? दूल्हे राय को। दूल्हे राय सुंदर होने के कारण से दूल्हे राय के रूप में इनको जाना जाता है। ढोला और मारूनी की स्टोरी आपको पता होगी, उन्हीं से संबंधित है। मेवाड़ के किस शासक के समय मेवाड़ मुगल संधि हुई थी? तो पांच फरवरी सोलह पंद्रह अच्छे तरीके से पता है। तो ये कौन थे? अमर सिंह जी थे, जिन्होंने संधि की थी मुगलों के साथ। कमेंट में लिख के बताइएगा वो मुगल कौन थे जिनके साथ संधि की थी, मतलब मुगलों की ओर से संधि करने वाला व्यक्ति अमर सिंह जी के साथ कौन था। राजस्थान के किस स्थल से कुंड या जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं? वो एक ही स्थान है, वो स्थान कौन सा है? कालीबंगा, घग्गर नदी के किनारे वाला क्षेत्र है प्यारे दोस्तों, ध्यान रखिएगा। राजस्थान में मिलने वाले प्राक हड़प्पाई सभ्यता स्थल कौन से वाले हैं? तो सोंथी भी है और कालीबंगा भी है। पहला और दूसरा दोनों आपका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर थ्री इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, राजस्थान के किसान आंदोलन में मीणा किसान आंदोलन कब हुए? ये क्वेश्चन 16 आपके लिए है, कमेंट में लिख के इसका आंसर जरूर बताइएगा, यह आंदोलन कब हुआ था। राजस्थान में पाई जाने वाली ताम्र पाषाण संस्कृति है कौन सी वाली है? कालीबंगा भी है और आहड़ भी संस्कृति मानी जाती है। उपयुक्त दोनों इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन नंबर थ्री होने वाला है। कालीबंगा स्थल की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? कालीबंगा स्थल की खोज अमलानंद घोष जी के द्वारा की गई थी, ध्यान रखिएगा प्यारे दोस्तों। अगला प्रश्न है, आहड़ संस्कृति का सर्वप्रथम केंद्र था। आहड़ संस्कृति का विस्तार गिलुंड तक था। कहां तक था? गिलुंड। तो इसका प्रारंभिक केंद्र कौन सा माना जाता है प्यारे दोस्तों? गिलुंड को माना जाता है। अगला प्रश्न है, सरकारी तंत्र में संचालित शक्कर का कारखाना स्थित है, वो कहाँ पे है? तो केशोराय पाटन बूंदी वाला क्षेत्र है। प्रीवियस वीडियोज में डिटेल से मैंने गंगानगर, भोपाल सागर और भोपाल सागर सबसे पुरानी मतलब पहले नंबर वाली मानी जाती है, ध्यान रखिएगा। श्री गंगानगर वाले में चुकंदर से चीनी बनाने का आपको पता होगा, si के पेपर में प्रश्न प्यारा दोस्तों पूछा जा चुका है। सर्वाधिक मात्रा में शुष्क कृषि तीव्रता वाले जिले कौन से हैं? जहाँ पे शुष्क कृषि तीव्रता पाई जाती है वो जिले आपके जैसलमेर और वो जिले बाड़मेर है। तो जैसलमेर और बाड़मेर आपका सही उत्तर होगा। अजरक प्रिंट का संबंध किससे है?
अजरक प्रिंट का संबंध बालोतरा से है। कहाँ से है? बालोतरा से, बाड़मेर वाले क्षेत्र से है, ध्यान रखिएगा। मालवा के प्रशासक में किसे सबसे महान शासक माना जाता है? ये क्वेश्चन आपके लिए है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं इसका उत्तर सही तरीके से कौन दे पाता है। मालवा के प्रशासक में किसे सबसे महान शासक के रूप में उत्पल राज द्वितीय जो है, इनको ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना 1987 में हुई है, तो पूछा गया है ये कहाँ पर स्थापित किया गया था। राजस्थान में कृषि विश्वविद्यालय की जो स्थापना है वो कहाँ पे? बीकानेर वाले क्षेत्र में प्यारे दोस्तों की गई है। तो बीकानेर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस नगर के संबंध में कहा जाता है केवल पत्थर की टांगे आपको वहां तक ले जा सकती है, वो क्षेत्र कौन सा है? जैसलमेर है। जैसलमेर के दुर्ग के बारे में कहा जाता है। राजस्थान का सबसे रंगीन मेला बताओ प्यारे दोस्तों कौन सा है? सबसे रंगीन मेला माना जाता है। पुष्कर का सर्वाधिक विदेशियों वाला मेला है, सबसे रंगीन मेले के रूप में इसको जाना जाता है। सर्वाधिक पशु मेलों का आयोजन करने वाला राजस्थान का जिला कौन सा है? वो जिला है नागौर। परबतसर नागौर वाले क्षेत्र में तेजाजी का मेला लगता है। यहाँ पे अपना सही उत्तर कौन सा होगा? नागौर होगा। स्वतंत्रता संग्राम में सबसे कम आयु के शहीद कौन थे? हेमू कालानी। सही उत्तर कौन सा है? हेमू कालानी इस प्रश्न का प्यारे दोस्तों सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, पशु पक्षियों को जिस चित्रकला में विशेष स्थान मिला है वह है तो वह कौन सी वाली है? तो पशु पक्षियों को जिस चित्रकला में, तो चित्रकला में पशु पक्षियों से संबंधित तो कौन सी है? बूंदी। जबकि शिकार से संबंधित कौन सी वाली आती है? वो आती है अपनी कौन सी? कोटा शैली। अगला प्रश्न है, राणा प्रताप के वफादार घोड़े का नाम क्या था? ये एग्जाम में प्रश्न पूछा था और ऑप्शन भी यही थे, अच्छे तरीके से पता है नाम क्या था? चेतक। स्मारक बना हुआ है प्यारे दोस्तों बलीचा में। पन्ना धाई ने अपने पुत्र का बलिदान कर किसकी जान बचाई थी? हम सभी को पता है कि महाराणा प्रताप के पिता उदय सिंह जी की जान बचाई थी। अगला प्रश्न है, चित्तौड़ की किस रानी ने बादशाह हुमायूं से मदद मांगी थी? तो रानी कर्णावती ने मदद मांगी थी। 1534 के आसपास का समय था, ध्यान रखिएगा। सिरोही प्रजामंडल के संस्थापक कौन थे? कौन भूल सकता है? गोकुल भाई भट्ट सिरोही प्रजामंडल के प्यारे दोस्तों संस्थापक थे। निम्नलिखित में से किसे वृहद राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री बनने का गौरव प्राप्त हुआ है? वो है हीरालाल जी शास्त्री। और वृहद राजस्थान की राजधानी जयपुर को बनाया गया था। ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना आप सभी को पता है कि विजय सिंह जी पथिक के द्वारा राजस्थान में किसान आंदोलन के जो जनक माने जाते हैं वो पथिक जी माने जाते हैं। इन्होंने मन्ना पटेल को स्थापित किया था सरपंच के रूप में, ध्यान रखिएगा। राजस्थान का वह जिला जो इसबगोल जीरा टमाटर की उपज के लिए प्रसिद्ध है वो जिला कौन सा है? वो है जालोर। जस जालोर जस जीरा इसबगोल के लिए भी इसको जाना जाता है। आज़ादी से पहले राजस्थान का क्षेत्र कहलाता था, इसको कहा जाता था प्यारे दोस्तों राजपूताना, क्योंकि राजपूतों का स्थान था, इस कारण से। राजस्थान के इतिहास के प्रणेता कौन माने जाते हैं? घोड़े वाले बाबा कर्नल जेम्स टोड राजस्थान में इतिहास के पितामह के रूप में प्यारे दोस्तों जाने जाते हैं। राजस्थान का अर्थ क्या है, ये क्वेश्चन पूछा है थर्टी एट नंबर। वह राजपूतों का स्थान है प्यारे दोस्तों, जो राजपूताने के रूप में जाना जाता है। राजस्थान में सर्वाधिक स्वदेशी पर्यटक कहाँ पे आते हैं? स्वदेशी तो अपने जाते हैं कहाँ पे? धर्मनगरी अजमेर में। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो आठ आठ सौ दसवां जो अभी उर्स मनाया गया था, उनके दर्शन करने के लिए और साथ ही पुष्कर जो द, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण मंदिरों के लिए वहाँ पे जाते हैं। विदेशी पर्यटक सर्वाधिक जयपुर जाते हैं हवा महल देखने के लिए, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, गुर्जरों की राजधानी का नाम क्या था? हम सभी को पता है भीनमाल। कौन सी वाली है? भीनमाल को ध्यान रखिएगा, गुर्जरों की राजधानी थी। निम्नलिखित में से बेगू किसान आंदोलन से जुड़े हुए कौन थे? 1921 में बेगू किसान आंदोलन ट्रेंच आयोग के बारे में जो मैंने बताया था, ध्यान रखिएगा। विजय सिंह जी पथिक के कहने पर राम नारायण चौधरी जी ने यहाँ पे नेतृत्व किया था, ध्यान रखिएगा। वर्ष 1921 में किसानों का सुअर विरोधी आंदोलन किस राज्य में चलाया गया था? वो चलाया गया था अलवर में। सुअरों से काफी ज्यादा परेशान परेशान थे वहां के लोग, इस कारण से ये आंदोलन चलाया गया था। कालीबाई जिसने डूंगरपुर police के हाथों अपने अध्यापक को बचाने में अपनी जिंदगी दे दी, वह कहाँ की रहने वाली थी? रास्तापाल का नाम आपने सुना होगा। रास्तापाल की घटना अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न जो नेक्स्ट है, राजस्थान का वह स्थल जो पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य प्रस्तुत करता है, तो ध्यान रखिएगा कि महासतियों का टीला वाला स्थान और पशुपालन के साक्ष्य बागोर सभ्यता की बात हो रही है। कालीबंगा किस नदी के तट पर स्थित है? वो है घग्गर नदी के तट पर, ध्यान रखिएगा। कालीबंगा अमलानंद घोष के बारे में हमने पढ़ा था। जयपुर के डिंगरिया इंद्रप्रस्थ से प्राप्त उपकरणों की खोज किसने की है? सी ए हेकर जी के द्वारा इसकी प्यारे दोस्तों खोज की गई थी। कुरु जिसमें उत्तरी अलवर का क्षेत्र शामिल था की राजधानी क्या थी? ध्यान रखिएगा कि कुरु जिसमें उत्तरी अलवर का क्षेत्र शामिल था, इंद्रप्रस्थ आपका यहाँ पे सही उत्तर होगा। मत्स्य की राजधानी विराटनगर थी। आहर सभ्यता का जो काल माना जाता है ऑथेंटिक रूप से इसका 1900 से 1200 बीसी के समय का काल माना जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला है उदयपुर का प्राचीन नाम क्या था? माध्यमिक नगर के रूप में इसको जाना जाता था, ध्यान रखिएगा। थार मरुस्थल का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? वो शहर है जोधपुर। कौन सा है दोस्तों? जोधपुर है। सूर्य नगरी के रूप में जोधपुर को जाना जाता है। राजस्थान के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? सूर्य की किरणों का प्यारे दोस्तों तिरछापन का तात्पर्य यह है, सूर्य अगर कर्क रेखा पर चमक रहा है तो तिरछी किरणें सर्वाधिक गंगानगर में, सीधी किरणें सर्वाधिक बांसवाड़ा में। यहाँ पे आपका सही उत्तर तिरछी किरणें सर्वाधिक कहाँ पे होगी? श्री गंगानगर में होगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा। इसी प्रकार के वीडियोस के लिए SMART STUDY यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।